Find the ratio between total surface area of cylinder to its curved surface area, given that its height and radius are 7.5 cm and 3.5 cm. तो हमें total surface area और third surface area में ratio निकालना है तो total surface area का formula हमें पता है third surface area का भी formula हमें पता है सब यहां लिखे हुए हैं लेकिन पुरा लिख लेते हैं 2 pi r h plus r 2 pi r x तो 2 pi r, 2 pi r तो कड़े गया तो h divided by h plus r divided by h यह ratio में निकालना है बड़ा ही आसान और मासूम सवाल है r की जए radius, height आपको 7.5 दिया हुआ है height 7.5 मिल देते हैं और r आपको दिया हुआ है 3.5 तो आराम से आप देख सकते हैं decimal decimal हट जाएगा और आप इसे 7 से 5 से काट भी सकते हैं 5 7 जा और 5 15 जा तो बस अपना answer आजाएगा 22 divided by 15 और यही हमारा answer है बच्चों यहीज सबस्क्राइब यहाद प्रक्डाइब तो यहीज दिन्स प्रक्डाइब करें थेक्डाइबार्यकंट उस्थाएब करें पूंज बच्डाइब यहादिन्स कुछ acost शर्ड़ार्म टूर्ड़ भाओ जड़र्डू टूरार्म विर्ड़ाइन है कर दो कि भंते हैं लूवर्डल गवेर्म भाम।